डियर एस्ट्टेंट्स आए आज हम लोग कैम फॉल्वर का एक कोस्टन देखेंगे इसमें जो है प्रिवियस कोस्टन जदी आप देखेंगे तो एक कोस्टन था जस्ट उसी के आगे ये कोस्टन नमबर हमारा होगा 4 तो ये कोस्टन नमबर होगा 4 कैम फॉल्वर का तो ये को तो बताया था आपको सबसे इंपोर्टेंट चीज कि एक जो है रॉलर फॉलोवर था देखिए हम कोस्टन पढ़ने हैं एक कैम इते मिनिममम रेडियस ऑफ 25 mm यह कोस्टन जो है अलरी यहां लिखा हुआ है आप देख पा रहे होंगे यहां पर ध्यान दीजे यह रॉलर 25 mm रे अधर इंधर ट्रोक यह रॉलर फॉलोवर आपको कीफ दीज व्ली रेज ट्रोय थोर्च्ट एंगी सब्सक्राइब के लुखर लेंगे देखिए हैं लुआ देखिए हम कोई अगाया रच प्रोश्ट पैस्ट आपको अर्दोड था उसके बाद अगया देखिए हम्टै वर the diameter of the roller is 20 mm तो हमने roller का radius ले लिया यहाँ पर 10 mm ठीक ने, instead of 20 mm diameter ठीक है, question is here that draw the profile of the cam when the line of stroke of the valve rod passes through the axis of the cam shaft तो यह हमने just previous question में देखा था यह जदी question आपके पास देखेंगे just इसके previous video में तो यह हमने simple harmonic motion के लिए draw किया था, क्या displacement diagram ठीक है, यह देख सकते हैं आप displacement diagram यह किसके लिए, SHM motion के लिए 120 degree out stroke था फिर यहाँ पर return stroke है, 60 degree के लिए फिर से dual period है, यह SHM के लिए कैसे draw करते हैं यह हम बहुत बार बता चुके हैं, आप previous question भी देख सकते हैं और यह हमने radial follower draw किया था आप देख सकते हैं, कि यहाँ जो आपका इस follower के axis है और cam के axis है दोनों consistent है, अर्थात, same है तो यह इसको हम लोग बोलते हैं radial follower तो यह हमारा question number A था, ठीक है B में बोलता है, the line of the stroke is offset 50 mm from the axis of the cam shaft that means कि अब यह cam shaft और roller क्या है 15 mm के offset पे है same question को हम बनाने जा रहे है with the help of this displacement diagram यह displacement diagram मेरा draw किया हुआ है अब देखिए कि हम किस तरह से offset follower draw कर रहे हैं तो आप एक एक करके देखिएगा और यह rpm velocity और acceleration diagram बहुत सारे question में हम draw कर चुके हैं और आप हम बता भी चुके हैं कि यह जो है इस formula से piws upon two theta nut से हम किस तरह से यह आपका SHM motion है तो यह किस तरह से angle ले करके यह angle है और यह velocity है तो यह आप देख सकते हैं किस तरह से हम यह maximum velocity निकाले हैं और यह acceleration निकाले हैं किसी भी वीडियो भी चुकी formula है हमारा formula ले करके आपको निकाल देना है तो अब देखिए यहाँ पर उसको हम discuss न करने के बजाए जो हमारा main काम है क्या कैम profile ड्रॉ करना उसको हम देखेंगे दोस्त ठीक है तो देखिए यहाँ पर हम जा रहे हैं कैम profile ड्रॉ करना ड्रॉ करने यह displacement diagram आपके पास और लडी है देखिए यह displacement diagram है इसी के basis पर हम यहाँ कैम profile ड्रॉ करेंगे इस question number 4 के लिए ठीक है सबसे पहले जो given है उसके अधार पर हम काम करें सबसे पहले यह देखिए आपको question में दिया हुआ है क्या दिया हुआ है यह जो आपका camshaft है 25 mm diameter यह क्या है 25 mm diameter देखिए यहाँ पर यह 25 mm जदी diameter है तो हम यहाँ पर 12.5 radius ले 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 और इसको हम draw कर ले यह point आप mark कर लिजे यह point हमने mark कर लिया center point और यहाँ से यह आपने 12.5 का हो गया उसके बाद 25 mm radius दिया है किसका cam with minimum radius of 25 mm तो cam का radius 25 mm इसी के उपर जो है आप 25 mm ले लिजे तो इसके उपर क्या हो गया आपका यह 25 mm यह 25 mm का हो गया ठीक है उसके बाद इसका axis mark कर लिजे कि axis कहां पर है ठीक है यह axis आपने mark कर लिया ठीक है ठीक है यह हमने axis mark कर लिया axis mark करने के बाद आपको दिया है offset यह question किसका है दोस्त offset का ध्यान रखिएगा यह question किसका है offset का यह offset का यह offset कितना दिया है 15 mm टीक है तो 15 mm पे आप फर्दर एक offset circle कर लिजे यह कितना है 15 mm यह आपका 15 mm हो गया यहां से फर्दर एक axis और ले लेंगे जो आपका यहां पे क्या होगा roller follower यहां से अब roller follower का होगा यह roller follower हम बनाएंगे अभी यहां पे अब यहां पे ध्यान दीजिए roller follower को बनाने के लिए हमने आपको बताया था कि इस तरह से हम बनाएंगे तो सही लेकिन आप ध्यान दीजिएगा यह canvas के अंदर नहीं आएगा थोड़ा सा उपर भले चले जाए यह ध्यान दीजिए इस टेच करेगा ठीक है यह आपका क्या हो गया रॉलर हो गया ठीक है यह आपका क्या हो गया रॉलर हो गया ठीक है अब इस रॉलर के बाद अब यहां पे यह आपका रॉलर हो गया यह आपका लिफ्ट हो जाएगा ठीक है यह आपका क्या हो गया base cam अब यहाँ से जो है आप जो offset दिया हुआ है 59 mm इस offset से आप एक offset circle draw कर ले देखिए पहले जो है base cam 12.5 था soft और यह क्या हो गया आपका offset circle यह बाहर वाला है ध्यान दिजएगा इस दोनों के बीच का distance कितना है आपका 50 mm जा है offset ठीक है इसके बाद इस roller से आप क्या करेंगे आप prime circle draw करेंगे you have to draw the prime circle इसके center से आप prime circle draw कर लेंगे यह prime circle draw कर लिए उसके बाद ध्यान दिजए यह आपने displacement diagram तो draw कर लिया है displacement diagram हमारा draw है इसमें कही कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत कहाँ पर है कि अब पहले यहाँ पर out stroke कितना है आप देखिए यहाँ पर 120 degree out stroke कितना था आपका 120 degree dwell कितना था उसके बाद 30 degree उसके बाद फिर से return stroke कितना था 60 degree फिर से return dwell कितना था 150 degree इसको हम सबसे पहले बाट लें तो इसको सबसे पहले जब हम बातेगे तो देखिए यहां पर इस center को इस center से आप मिला लिजे यह center है न आपका roller का तुक निय ex earlier than our और यह camera center है इस center को हम मिला लिए उसके बाद यहां से 115 degree तो यह 120 डिगरी जो आपका यह out Fach alcohol है ॹस उन्तव एप मार्क कर लेज़े देखिए यहाँ पर यह 120 डिग्री आपको मिल गया वाले यह 120 पर हम मार्क कर लें कि है जिए इसको सबसे पहले हम मिल आएंगे कैम के सेंटर से इस जो रॉलर है हमारा उसके सेंटर को फिर उसके बाद है 30 30-degree दोस्त तो यहां से अब 30-degree हम ले लेंगे यहां जो है आपका यह आपका 30-degree हो जाएगा और 30-degree के बाद फिर से 60-degree यहां पर हम 60-degree mark कर लिए फिर 150 हो जाएगा दैट मिन्स कि यह हमारा जो है एक लाइन हो गया और यह हो गया हमारा दूसरा अब इसमें थोड़ा अप सही से देखेंगे तो यह हमारा आउट रीटर्न और स्ट्रोक और टीनों हो गया देखिए यहां पे यह कितना हो गया दोस्का 120 डिग्री, आउट श्टोक फिर यह कितना हो गया, Dual 30 डिग्री और फिर यह कितना हो गया, आपका 60 डिग्री ठीके और रस्ट अप बिर्मेनिंग पार्ट इज 150 डिग्री, एज ड्वेल प्रियद ठीके, तो यह हमारा हो गया, अब यहां पर को जो करना है तीन यहाँ पर क्या करना है कि इस 120 को जितने इकॉल नमब़ आपसमें आपने исп डिस्प्रेश्मेंट डाइग्राम को in कि देश्टिबूट किया है देखें यहाँ पर यही honor displacement डाइग्राम तुह थीन यहीं है आपका displacement डाइग्राम इसको अपने six parts में divide किया है यदि इसको six parts में आपने divide किया है तो अब हम इसको भी क्या करेंगे six parts में divide करेंगे तो देखिए इसको हम six parts में divide करते हैं इसको divide करने के लिए फिर आपको जो है देखिए यहां पर यह लिए ती न और यहां पर यह 120 डिग्री है तो 120 डिग्री को 6 पार्ट में डिवाइड करेंगे तो 5 5 सॉरी 2020 तो यह 2020 मैच खेल लिजे यह आपका 0 और इसको जो है हम पेंसिल से मार्क करें यह 20 40 60 80 100 और 120 यह हो गया अब इससे क्या करना है ऑब इससे क्या करना है दोस्त्स में अने आपको बता नहीं दोस्ते दोस्तव करें वा यहां पर से इसी को प्राइम सरकल पर पहले मार्क कर लेजिए किसको मार्क कर लेना है यह देखिए हम प्राइम सरकल को मार्क कर लेते हैं यह सिरु आपको भी नहीं किसना है यह क्या था है यह क्या हो गया टो उसी तरह से यहां पर थरी फिर उसी तरह से यह यहां पर 4 फिर यहां से यह 5 और यह हो गया आपका 6 ठीक है उसी तरह से यहां भी हम प्राइम सर्कल पर मार कर रहे हैं यह माले यह 6 था यह कितना हो जागा 5 फिर यह हो गया 4 यह क्या हो गया 3 यह हो गया आपका 2 और यह देखिए 1 और यह 0 उल्टा हमने रिटर ने स्टोक में 6,5,4,3,2,1 ले लिया है अब इतना लेने के बाद यह चुकि ऑफसेट फॉलोवर है आपको बताया थे टेंजेंट वाला कॉंसेट कि ऑफसेट रेडियस से आपको टेंजेंट लेना है तो आप कैसे टेंजेंट लेंगे तो इसको बहुत अच्छे से देखिएगा यह देखिए यहाँ पर हम टेंजेंट लेंगे तो इस 1 पर पहले पैंसिल को अपना पॉइंट फिक्स कर लिजे और इस ऑफसेट सरकल से आपको लेना है ऑफसेट सरकल के अंदर नहीं जाएगा जस्ट तरच करते हुए निकलेगा टो विए उसी तरह से यहाँ पर यह टू पढ़े पैंसिल रख दीजरे और इस ऑफसेट सरकल से तरच करते हुए निकलेगा ना की थोड़ा भी अंदर जाएगा टेश करते हुये निकल जाएगा उसी तरह से यहां पे three point यह three वाला point है यही छ्रोड पॉयंत है दोस्त ठीकर और इससे यह touch करते हुए निकलेगा ठीकर उसी तरह से इस four point पह mark किये और इसको अफ़ देख लीजे और जोरत पड़ी oppress और खिच लीजेगा ठीक ना फिर उसी तरह से यह 5 यह 5 और यह सरकल से टच करते हुए निकल जाएगा फिर यह 6 और यह 6 देखे यह निकल गया ठीक उसी तरह से यहाँ भी करेंगे यह 6 था हमारा किसके लिए return stroke के लिए फिर यहां से भी यह निकल गया उसी तरह से यह 5 point पे रखे और यह tangent खिचते हुए फिर यह 4 पे रखे और 4 पे हो गया फिर इधर 3 पे रखे और यह tangent row करना है ध्यान रखिएगा फिर यह 2 पे रखे फिर यह tangent row करना है फिर यह देखिए 1 पे और यह tangent row कर दिये फिर यह 0 अब देखिए ठीक है तो इस तरह से यह tangent यह देखन दीजेगा इस सारे जो points है वो क्या है tangent है अब इसके बाद जो है क्या आता है हमारा displacement diagram role में आता है तीक है अब displacement diagram में क्या करना है आपको similar वही process similar वही process जो आप कहां देख चुके हैं knife edge follower में या तीक है अब देखिए यहाँ पे आपको जो है यह दिख रहा है आपको displacement diagram तीक है यह आपको क्या था displacement diagram यही था आपको displacement diagram यह सभी point से हम क्या करेंगे कि distance लेंगे यह जैसे यह 1 है 0 पे तो 0 यह कोई दिक्कत नहीं है यह 1 वाले पे distance mark किये यहाँ पे और यह distance यहाँ पे mark कर लेंगे तीक है उसी तरह से यह 2 से यह 2 से आप ध्यान दीजेए यह general compass है आप engineering compass यूज करेंगे तो ही सही से आप खीच पाएंगे यह 2 से हो गया फिर यह 3 से लिए distance यहाँ पे फिर यहाँ पे 3 से ले करके फिर यहाँ पे 4 से लिए distance फिर यहाँ जो tangent वाला है उसी पे खीचेंगे ध्यान रखेगा यह 5 तो यहाँ पे यह 5 और यह 6 ठीक है दोस्त यह आपने 6 पे मार कर लिया ठीक है ठीक उसी तरह से यहाँ पे यह 6 है आपका है कि नहीं फिर यहाँ पे यह 6 टेंजेंट वाले पे यह जो आपने ड्रो किया है ब्लू लाइन जो दिख रहा है इस पे नहीं बलकि यह टेंजेंट वाला जो लाइन है उस पे फिर उसी तरह से यह 5 देखिए थोड़ा मेहनत है लेकिन बन जाएगा यह 5 उसी तरह से 4 तो यह 4 फिर उसी तरह से यहाँ पे 3 ढहीं ठीख फिर उसी तरह से यह 2 है यहाँ से यह टेंजेंट वाले लाइन है उसी शसी से मार करना है यहë फिर यहाँ से वान और फिर शीरोम पर ऑ्षरल से करना है उसमीं यह करना है कि इस रॉलर का जो है रेंटियस में अब यह displacement diagram की कहानी हो गई खतम अब ध्यान दीजे कहां पर आपके प्रोफाइल पर ठीक है अब क्या ध्यान देना है तो ध्यान दीजे यहां पर कि जिस जिस point को आपने mark किया है ध्यान दीजे जिस point को mark किया यह न यह यह रेडियस जितना यह point आपने mark किया है जैसे यह one वाला point है इसको आप पहले एक roller बना दीजे ठीक है उसी तरह से ध्यान दीजे यह two वाला point है देखे यहां पर आप देख पा रहे होंगे यह two वाले oint से हमने एक roller बना दिया ये दिए thể लोला point है हमारा जिस इसरी वाला points है इससे जो है हमने लोल बना दिया फिर फोर वाले से तिन यह 4 वाले से रोलर बना दिये धिन फायव से फाइंस थिर Spain यह six like cham उसी तरह से यहां भी यह 6 वाला पॉइंट है फिर यह 5 वाला पॉइंट है सभी से रोलर बना दीजे तो देखने में भी अच्छा लगेगा और गलत होने का चांसे भी बहुत नगन ने रहेगा नहीं के बराबर गलत होगा ठीक है यह देखिए यहां पर इसको मार कर लिए फिर उसी तरह से यह देखिए पॉइंट्स यहां भी मार कर लिए फिर उसी तरह से यह वान वाले से फिर यह जीरो वाले से भी आम मार करेंगे तो exactly यह जो है आपका यह आ जाएगा ठीक है अब इसको क्या करना है आपको देखिए सारे रॉलर बन गए ठीक है अब जिस तरह से प्रिवियस कॉंसेप्ट था वही कॉंसेप्ट यहां भी है कि यहां से इस पॉइंट से आप सुरू करेंगे जहां पर यहां पर करना है यहां पर करना है यहां पर करना है तीक है जहां पर यह तच किया है तीक है इस पॉइंट से इस सभी रॉलर के टेंजेंट को लेते हुए 저 Eard करना और sfreya n deer MALE करना है दो इंहां देजिगा पश्रफ टच करते हुए निकाल देना है कि ए ठीक ने डेखे हैं टच करते हुए निकल ला है सब फिर यहां से यहां तक टो ड्रेयड है यहां से यहां तक जो है आपका क्या है यह ड्रेयड ठीक है और यहां के बाद फिर से आपका क्या सुरू हो जाता है रिटर्न स्ट्रोक यहां पर आ जाएगा ठीक ना और फिर अब यहां से यह आपका डेल पिरियड हो गया ठीक है तो यहां से अब आप देखेंगे यह हो गया आपका कैम प्रफाइल जदि आप थोड़ा सा भी ध्यान देंगे तो यह कोई भी इस पॉइंट से सुरू करेंगे टच से और यहां से यह होते हुए आपका गया है और किसी भी सरकल के अंदर नहीं जाएगा यह जो रॉलर सरकल है इसको टच करते हुए निकलेगा और यह टच करते हुए ड्यूएल पिरियड हो गया पिर यहां पर अब इसमें दोस्त यह ध्यान रखिएगा कि टच करते हुए निकल गया और फिर यहां पर यह हो गया अब यहां पर कुछ बच्चे यह कोशन पुछते हैं कि सर यह तो कोई एक ऐसा सरकल है कि जिसको इसने टच ही नहीं किया बचारा यह कुमारा ही रह गया तो इसको आप रहने दीजिए क्योंकि यह उपर ही उपर रह जाएगा इसको टच हो सकता है ना करें तो आपको परिसान नहीं होना है जबरजस्ती इसको नहीं मिलाना है अंदर लाकर के इसको टच करते वे निकाल देना है तो यह हो गया आपका केम प्रोफाइल फॉर दी ओफसेट रॉलर फॉलवर ठीक ना ओफसेट केम यहाँ पर देख सकते हैं कि यह 15 mm का ओफसेट था तो दोस्तों आपने यह देखा आई होप आपने इसको अच्छे से समझा भी होगा और इसको आप प्रेक्टिस कीजिए आप प्रेक्टिस तो और ज्यादा समझमें आएगा क्योंकि प्रेक्टिस मेक्स एमेन परफेक्ट ठीक ना प्रेक्टिस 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 इसको हम कई बार बताते आ हैं अभी भी बता रहे हैं टो इन QoYouकर को आप प्रेक्टिस कीजिए यह जो है हमारा Qoґस्चन था Qo不錯 Nr 4 Offset follower का था जिसमें कि मोशन था हमारा SHM और आउट श्टोक ड्वेल रिटर्न श्टोक और यह सब दिया हुआ था और उसके अधार पे यह आफसेट फॉल्वर हमने ड्रो किया आपको समझ में आया होगा इसको एक बार दो बार जब भी आपको समय मिलता है देखिए और वीडियो पा खुआ जालने कर दो दो और कि मैं आसी और लावा बदेखिए और टॉट में आपको पूल्वर काो पालड दॉटोक अधार बदेखिए और श्टोक ड्योंट का यह आत्वीं का ड्सक्तुका लिए ऑट टॉटर्ट विड वाटिटर्स प्र लावक तूल्ट का तॉटर्ड